तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि कुछ दिन पहले Indian Navy के द्वारा अपने बेड़े में एक नया unmanned aerial vehicle मतलब Drishti 10 unmanned aerial vehicle को शामिल करवाया गया। और दोस्तों, जब से ये unmanned aerial vehicle Indian navy के बेड़े में शामिल हुआ है, तब से कई सारे वेस्टर्न देशों के मीडिया के अंदर एक तरीके से हलचल मच गया है। वैसे तो भारत के सभी तरीके के डेवलपमेंट को लेकर West Media में काफी अधिक चर्चा होता है, लेकिन Drishti 10 को लेकर ये चर्चा कई गुना अधिक किया जा रहा है, क्योंकि दोस्तों इससे Indian Navy के ताकत में जहाँ पे बढ़ोतरी होगा तो वहीं पे Drishti 10 के साथ Indian Navy असल में इंडिजनाइजेशन को भी बढ़ाया है और अपने मेक इन India इनिशिएटिव को भी काफी हद तक पूरा किया है। दोस्तों, Drishti 10 unmanned aerial vehicle Indian navy के बेड़े में आने के बाद ब्रिटेन के Janes मीडिया हाउस के तरफ से इसे लेकर कई सारे आर्टिकलों को जारी किया गया, जिनमें से एक आर्टिकल में Drishti 10 Starliner unmanned aerial व्हीकलों के इंडक्शन प्रोसेस का जिक्र किया गया। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि 10 January के दिन Indian Navy के एक spokesperson के तरफ से Janes मीडिया हाउस को ये जानकारी दिया गया है कि February महीने के अंत में, मतलब आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर Indian Navy के द्वारा कम से कम दो Hermes 900 Starliner unmanned aerial vehicle को अपने बेड़े में शामिल किया जाएगा। और दोस्तों, ये Hermes 900 Starliner unmanned aerial व्हीकलों को ही Drishti 10 कहा जा रहा है। बेसिकली दोस्तों, ये जो Hermes 900 unmanned aerial vehicle है, इसे इजरायली कंपनी Elbit Systems की तरफ से निर्माण किया गया है। लेकिन आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि Indian Navy के लिए इन ड्रोनों का मैन्युफैक्चरिंग भारत में ही Adani ग्रुप की तरफ से किया जा रहा है और भारत के द्वारा ही इन ड्रोनों का नाम Drishti 10 रखा गया है। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि Adani ग्रुप की तरफ से इन ड्रोनों को 10 January 2024 के दिन अनवेल किया गया और इस अनवेल करने के सेरेमनी के दरमियान Indian Navy के chief Admiral R Hari Kumar भी प्रेजेंट थे। और दोस्तों, Indian Navy के spokesperson के तरफ से ये भी बताया गया है कि आने वाले हफ्तों में जब इन ड्रोनों को Indian Navy को हैंडओवर किया जाएगा, ये असल में अरबियन सी के साथ लगे हुए कोस्टल रीजन में, मतलब Porbandar में हैंडओवर किया जाएगा, जो कि गुजरात के एक कोस्टल सिटी है और यहाँ पे Indian Navy के बेस भी है। और नेवी के spokesperson के तरफ से पब्लिक को ये भी जानकारी दिया गया है कि फिलहाल Indian Navy के कुछ अधिकारी इन ड्रोनों को ऑपरेट करने को लेकर ट्रेनिंग हासिल कर रहा है और ये ट्रेनिंग Adani ग्रुप के अधिकारियों के तरफ से ही दिया जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों, Janes मीडिया हाउस के रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि इंडियन आर्मी के तरफ से भी कम से कम दो ऐसे Drishti 10 unmanned aerial व्हीकलों को खरीदा गया है और इंडियन आर्मी को असल में साल 2024 के मध्य तक Adani ग्रुप के तरफ से इन दो unmanned aerial व्हीकलों का डिलीवरी किया जाएगा। जबकि Janes मीडिया हाउस के आर्टिकल में यह भी बताया गया है कि आर्मी से इन ड्रोनों को लेकर अधिक जानकारी के लिए जब Janes मीडिया हाउस के अधिकारियों की तरफ से रिक्वेस्ट रखा गया था तो आर्मी की तरफ से इसे लेकर अब तक फिलहाल कोई रेस्पॉन्स नहीं दिया गया। हालांकि दोस्तों, जब इन ड्रोनों को अनवेल किया जा रहा था तब Admiral R Hari Kumar के तरफ से इन ड्रोनों को लेकर कई तरीके के बातों को रखा गया और Admiral R Hari Kumar के बयान के मुताबिक ये जो ड्रोन है ये Indian Navy के जो फोर्स मल्टीप्लायर है उसे बढ़ाएगा और इंडियन ओशन रीजन में Indian Navy के सर्वेलेंस, रिकॉनेसेंस और इंटेलिजेंस गैदरिंग कैपेबिलिटी को भी बढ़ाएगा। अब दोस्तों, इससे पहले Indian Navy के पास सर्वेलेंस के लिए अमेरिकी ड्रोन मतलब M Q nine B Sea Guardian जैसे ड्रोन था और दो ड्रोन ऐसे Indian Navy के द्वारा अमेरिका से लीज में लेके इस्तेमाल किया जा रहा है। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि इन दोनों ड्रोनों के लीज पीरियड खत्म होने के बावजूद नेवी के तरफ से इस लीज को बढ़ाया गया है और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि लीज को एक्सटेंड करने के बाद और अतिरिक्त ड्रोनों को भी खरीदने को लेकर काम किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत कम से कम ऐसे 31 ड्रोनों को परचेज किया जाएगा, जिनमें से कम से कम पंद्रह M Q nine B Sea Guardian drone Indian Navy को मिलेगा, जबकि बाकी के जो सोलह है वो M Q nine B Sky Guardian drone होगा और इसमें से आठ इंडियन आर्मी को और आठ इंडियन एयरफोर्स को मिलेगा। फिलहाल इसे लेकर अमेरिका की तरफ से अनुमति दिया जा चुका है और फिलहाल भारत और अमेरिका के बीच में ड्रोनों के डील को लेकर फाइनल नेगोशिएशन किया जा रहा है। जबकि वहीं पे दोस्तों ये जो Drishti 10 Drone है ये इसलिए भी खास है क्योंकि इसे केवल भारत में नहीं बनाया गया है, बल्कि भारत में इसे कम से कम साठ प्रतिशत इंडिजीनियस कंटेंट के साथ बनाया गया है, जिसके कारण एक तरफ जहां पे Indian Navy के क्षमता में वृद्धि होगा तो वहीं पे दूसरी तरफ आत्मनिर्भर भारत के जो संकल्प है उसे भी मजबूती मिलेगा। हालांकि फिलहाल चार ऐसे ड्रोनों को खरीदने का बात कहा गया है, जिनमें दो आर्मी का और दो नेवी का है, लेकिन जिस तरीके से इन ड्रोनों को भारत में ही बनाया जा रहा है उसे देखते हुए यही लग रहा है कि आने वाले समय में काफी बड़े मात्रा में इन ड्रोनों को परचेस किया जाएगा और ये परचेस शायद तब तक हो जब तक भारत अपने खुद के ड्रोनों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए इंडिजीनियस ड्रोनों को सफलतापूर्वक ना बना ले। फिलहाल दोस्तों ये जो Hermes 900 या फिर कहते हो Drishti 10 Drone है, इसे एक सर्वेलेंस रिकॉनिसेंस और इंटेलिजेंस Drone के रूप में ही देखा जा रहा है, लेकिन इन ड्रोनों के पास हथियारों को भी कैरी करने का क्षमता है। और दोस्तों इसे देखते हुए तो यही लग रहा है कि शायद इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स के पास जो वर्जन मिले उनमें हथियारों को भी लगाने का ऑप्शन हो। बेसिकली दोस्तों अगर देखा जाए तो इन ड्रोनों को खरीदना फिलहाल West Media का सबसे बड़ा कंसर्न नहीं बना हुआ है, बल्कि जिस तरीके से Indian Navy के द्वारा इन ड्रोनों को खरीदा गया और जिस तरीके से इसे भारत में एक प्राइवेट कंपनी के द्वारा इंडिजीनियस कंटेंट के साथ तैयार किया जा रहा है, वही West Media की चिंता का बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि इससे भारत ड्रोनों के मामले में आत्मनिर्भर भी होगा और भारत के पास ड्रोनों के टेक्नोलॉजी भी आएगा। और दोस्तों इससे एक तरीके से आप कह सकते हैं कि आने वाले समय में भारत को बड़े बड़े विदेशी कंपनियों के ड्रोनों के ऊपर डिपेंडेंट भी नहीं होना पड़ेगा। हालांकि दोस्तों फिर भी अगर देखा जाए तो भारत कम से कम चालीस प्रतिशत इन ड्रोनों को लेकर इसराइल के ऊपर डिपेंडेंट है, लेकिन एक बार भारत के पास अपने खुद के स्वदेशी Drone आने के बाद ये चालीस परसेंट डिपेंडेंसी भी संपूर्ण रूप से खत्म हो जाएगा। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे भारत के ये Drishti 10 Drone ब्रिटेन के मीडिया हाउस में एक बहुत बड़ा चर्चा बना हुआ है, तो वहीं पे फ्रांस की तरफ से भी हाल ही में एक ऐसा खबर जारी किया गया है जो कि ब्रिटेन जैसे देश और ब्रिटेन के मीडिया हाउसेस को और अधिक परेशान कर सकता है। बेसिकली दोस्तों ये खबर फ्रांस के राफेल एयरक्राफ्टों के एडिशनल ऑर्डर को लेके। दोस्तों मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि फ्रांस के जो डैसॉल्ट एविएशन है, मतलब राफेल एयरक्राफ्टों के जो निर्माता है, उसे हाल ही में बयालीस एडिशनल राफेल एयरक्राफ्टों को निर्माण करने को लेकर एक ऑर्डर दिया गया है। और दोस्तों ये ऑर्डर असल में फ्रांस के ही एयरफोर्स की तरफ से दिया गया है। हालांकि दोस्तों अगर एक्सपोर्ट ऑर्डर को देखा जाए तो अब तक कई सारे अलग अलग रिपोर्टों में दावा किया जा चुका है कि फ्रांस के डैसॉल्ट एविएशन के पास कम से कम दो सौ राफेल एयरक्राफ्टों को बनाने को लेकर ऑर्डर है और इस ऑर्डर को कंप्लीट करने के लिए ही डैसॉल्ट एविएशन की तरफ से काफी अधिक मुशक्कत किया जा रहा है, क्योंकि डैसॉल्ट एविएशन के फिलहाल एक ही मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है जहां पे कि राफेल एयरक्राफ्ट बनता है और यहाँ पे करीबन सालाना चौबीस एयरक्राफ्टों के दर पे एयरक्राफ्टों का निर्माण किया जा रहा है। और दोस्तों अगर दो सौ एयरक्राफ्टों का ऑर्डर है और उसके ऊपर और एडिशनल बयालीस एयरक्राफ्टों का ऑर्डर मिला है तो इन सभी एयरक्राफ्टों को अगर एक ही प्लांट में बनाया जाता है तो फ्रांस को कम से कम और दस साल का समय लगेगा।
हालाँकि ऐसे में फ्रांस असल में इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर और एक प्लांट बनाना चाहता है और फ्रांस इस प्लांट को भारत में ही बनाना चाहता है, जिससे कि एक तरफ़ जहाँ पे इंडियन एयरफोर्स के 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर को हासिल कर सके तो वहीं पे दूसरी तरफ़ India के एक्सपर्टीज और मैन्युफैक्चरिंग एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करके जल्द से जल्द एयरक्राफ्टों का निर्माण कर सके। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि फ्रांस असल में इस प्लांट को भारत में डेसॉल्ट रिलायंस एविएशन लिमिटेड के साथ मिलकर ऑपरेट करना चाहता है और यहाँ पे कम से कम सालाना और चौबीस एयरक्राफ्टों को निर्माण करना चाहता है, जिससे कि इंडियन एयरफोर्स के चौदह फाइटर एयरक्राफ्टों का जो टेंडर है, उसे चार से पाँच साल के अंदर कंप्लीट करके फ्रांस के जो एडिशनल एयरक्राफ्टों का ऑर्डर है, उसमें भी दो से तीन साल का और तेज़ी लाया जा सके। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि ये एडिशनल राफेल एयरक्राफ्टों के ऑर्डर के बारे में असल में फ्रांस के डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ़ से ही बारह जनवरी के दिन जानकारी दिया गया है। फ्रांस के डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ़ से एडिशनल एयरक्राफ्टों के ऑर्डर के साथ साथ ये भी बताया गया है कि इससे असल में फ्रेंच एयरफोर्स के ताकत को बढ़ाया जाना है और जिस तरीके से फ्रांस के ऊपर लगातार खतरा बढ़ रहा है, उसे न्यूट्रलाइज करना है। इवन ये भी बताया गया है कि इन एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर फ्रांस की तरफ़ से कम से कम पांच बिलियन यूरो या फिर कहे तो 5.4 बिलियन डॉलर खर्चा किया जाएगा और ये इन्वेस्टमेंट असल में मिलिट्री प्रोग्राम लॉ 2019-25 बजट के अंतर्गत है। अब दोस्तों, इस प्रोक्योरमेंट के साथ फ्रांस एयरफोर्स के द्वारा असल में पांचवा बैच के अंतर्गत राफेल एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल किया जाएगा और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि ये जो नया एयरक्राफ्ट है, ये असल में ए फोर स्टैंडर्ड का एयरक्राफ्ट होगा और इस बैच के पहले एयरक्राफ्ट का डिलीवरी फ्रेंच एयरफोर्स को साल 2027 से शुरू होगा। हालाँकि दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो 1993 से इन एयरक्राफ्टों का ऑर्डर प्लेस करना फ्रांस की तरफ़ से शुरू किया गया है और फ़िलहाल फ्रेंच एयरफोर्स के अलावा फ्रेंच नेवी इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल कर रहा है और दोस्तों, फ्रांस के बाहर इन एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो कई सारे देशों की तरफ़ से फ़िलहाल इस्तेमाल किया जा रहा है, जिनमें इजिप्ट, ग्रीस, India, कतर जैसे देश शामिल है और दोस्तों, क्रोएशिया, इंडोनेशिया और यूनाइटेड अरब अमीरात की तरफ़ से भी बड़े मात्रा में इन एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर ऑर्डर दिया गया है। हालाँकि दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के प्रोक्योरमेंट और इन एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर किए जाने वाले खर्चे को देख के आप लोगों के मन में दो सवाल उठ सकता है कि भारत की तरफ़ से छत्तीस राफेल एयरक्राफ्ट को खरीदने को लेकर इतना खर्चा कैसे किया गया। तो आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूँ कि ये जो फाइव बिलियन यूरो में फ्रांस बयालीस एयरक्राफ्टों को परचेस कर रहा है, असल में फ्रांस को ये इसीलिए मिल पा रहा है क्योंकि ये फ्रेंच ओरिजिन एयरक्राफ्ट है और एडिशनल कॉस्ट को फ्रांस को बेयर करने का ज़रूरत नहीं पड़ रहा है और कई तरीके के फाइनेंशियल बेनिफिट के अंतर्गत ही फ्रांस को ये एयरक्राफ्ट मिल पा रहा है। या फिर एक्सपोर्ट के लिए जो प्राइस सेट किया जाता है वो असल में इंटरनल कंजम्पशन के मुकाबले में काफ़ी अधिक होता है। जबकि दूसरी तरफ़ दोस्तों, आप लोगों के मन में यह भी सवाल उठ सकता है कि फ्रांस तो सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्टों को बना रहा है, तो ऐसे में साल 2027 से एडिशनल राफेल एयरक्राफ्टों को हासिल करने का क्या मकसद है? तो आप लोगों को बता दूँ कि फिफ्थ जनरेशन या सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्टों को ऑपरेट करना काफ़ी कॉस्टली होता है और फ्रांस के ये फिफ्थ जनरेशन और सिक्स जनरेशन के जो एयरक्राफ्ट है वो असल में साल 2040 से पहले शायद बेड़े में शामिल ना हो सके और इसी वजह से एडिशनल राफेल एयरक्राफ्ट खरीदा जा रहा है, जबकि 1993 में इन एयरक्राफ्टों को बनाने के बावजूद इन एयरक्राफ्टों को कम से कम साल 2070 तक इस्तेमाल करने को लेकर फ्रांस की तरफ़ से इरादा रखा जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक इसके लिए लगातार एयरक्राफ्टों को अपग्रेड भी किया जा रहा है और मॉडर्न भी बनाया जा रहा है। इवन इसके ट्रेंच फाइव तक बनाने को लेकर फ्रांस की तरफ़ से एक तैयारी है और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि इन बयालीस एयरक्राफ्टों के बाद फ्रांस की तरफ़ से ट्रेंच फाइव के एयरक्राफ्टों का भी निर्माण किया जाएगा और साल 2030 से लेकर साल 2040 के दरमियान भी इन एयरक्राफ्टों का निर्माण प्रोसेस चलेगा और इस दरमियान असल में ट्रेंच फाइव एयरक्राफ्ट मतलब इसके सबसे मॉडर्न वेरिएंट एयरक्राफ्टों का निर्माण फ्रांस के डसॉल्ट एविएशन करेगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि फ्रांस की तरफ से ये जो राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदा जा रहा है, इसके पीछे असल मकसद क्या है और किस तरीके से ये यूरोप के अन्य देशों को या वेस्टर्न मीडिया को परेशान कर सकता है? कमेंट करके अपना राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।